आज के वीडियो में जानेंगे calcium oxalate crystal. ये यूरिन के अंदर पाया जाने वाला ये बहुत ही कॉमन crystal होता है, तो इसके बारे में हम जान लेते हैं। जो calcium oxalate crystal होता है one of the most common type of crystal found in the urine and this crystal form when calcium combined with oxalate in urine and they are present in can indices various health condition and dietary factor. You can see the there is image, जैसे कि आप यहाँ पे इमेज में देख सकते हैं कि इसमें दिया हुआ है calcium oxalate crystal. आपको कैसे माइक्रोस्कोपी पे डॉक्टर चेक करके बताता है कि आपके यूरिन के अंदर calcium oxalate crystal पाया जाता है, उसके फॉर्म आप यहाँ पे देख सकते हैं। calcium oxalate के जो टाइप होते हैं वो कई टाइप्स के पाए जाते हैं, जिसमें पहला होता है calcium oxalate monohydrate. ये अपीयरेंस होता है actually this is the type of small colourless and shape of the like dumbbell या इनवलप शेप में दिखाई देता है। इसके क्लिनिकल फीचर्स होते हैं कि they are more commonly seen in the individual who are the prone to formally kidney stone. किसी व्यक्ति को अगर kidney stone अगर हुआ है तो उस कंडीशन में calcium oxalate monohydrate दिखता है। एक्चुअली जो calcium oxalate crystal होता है उसके बहुत सारे फॉर्म होते हैं, जैसे आपको डंबल शेप में दिखाई देगा, डायमंड शेप में दिखाई देगा। दूसरा होता है calcium oxalate डिहाइड्रेट। ये क्या होता है, ये usually octahedral and resemble envelope shape में आपको दिखाई देते हैं और इसके क्लिनिकल सिग्निफिकेंस आप पाओगे। ये ऑप्शन क्या होता है कि नॉर्मली यूरिन में पाया जाता है, लेकिन अगर अबंडेड या इंडिविजुअल अगर पाया जाता है तो आपको किडनी डिसीज का या kidney stone का रिस्क हो सकता है। Causes of calcium oxalate crystal urine, dietary factor, उसमें आप देखोगे हाई oxalate अगर इंटेक, अगर कोई फूड आप ले रहे हो जिसमें सबसे ज़्यादा हाई oxalate पाया जाता है तो उस कंडीशन में हो सकता है, जैसे आप नट्स ले रहे हो, स्पिनच ले रहे हो, चॉकलेट ले रहे हो या टी या can increase, ये आपको ऑक्सलेट को बढ़ा देता है। हाई calcium इंटेक अगर कोई ले रहे हो आप तो वहाँ पे भी देखोगे calcium एसेंशियल जो होता है वह आपके हायर देन the normal जो calcium होता है उससे ज़्यादा यूरिन में बढ़ जाता है, जिससे जो crystal होता है वो इंक्रीज हो जाता है। डिहाइड्रेशन में when ही लेस फ्लूइड, अगर आपकी बॉडी के अंदर कम पानी होता है जिसमें जो यूरिन होता है वो बहुत ही कम कंसंट्रेशन के साथ आता है, यानी कंसंट्रेशन बढ़ जाता है बहुत कम मात्रा में अगर आप करते हो तो उसमें भी जो crystal होता है वो बढ़ने के चांसेस हो जाते हैं। kidney stone में भी आप देखोगे कि the present of calcium oxalate crystal in often associated with the form of the kidney stone and when the primary component of the calcium oxalate. अगर किसी को मेटाबॉलिक डिसऑर्डर अगर हुआ है तो उस कंडीशन में आप देखोगे जो हाई हाइपर ऑक्सलेट यूरिया जो होता है वो हमारे बॉडी ज़्यादा प्रोड्यूस कर देता है और उसके वजह से जो calcium oxalate है वो इंक्रीज हो जाता है, या kidney stone की वजह से, या क्रोनिक किडनी डिसीज किसी व्यक्ति को हुआ है तो उसमें calcium oxalate जो crystal होता है वो अमूमन रूप से पाया जाता है। या इथिलीन ग्लाइकोल पॉइजनिंग किसी व्यक्ति को हुआ है तो उस कंडीशन में भी यूरिन में जो calcium oxalate होता है उसका crystal बढ़ जाता है। और डायग्नोसिस या एवोल्यूशन इसका हम करेंगे तो यूरिनरी क्या करेंगे, they present of the calcium oxalate crystal typically identify during a routine analysis where a urine sample in examination under the microscopy, या आप 24 आवर्स यूरिन कलेक्शन करके उसमें भी आप अपने kidney stone के फॉर्मेशन के बारे में पता लगवा सकते हैं, या 24 आवर्स यूरिन क्रिएटिनिन रेशियो का आधार पर देख सकते हैं, या यूरिन क्रिएटिनिन टेस्ट करवा सकते हैं जिससे आप देख सकते हैं कि calcium oxalate जो crystal है उसके सब्सटेंस पाए जा रहा है कि नहीं, या उसका लेवल क्या है। इसके प्रिवेंटेशन और मैनेजमेंट हम क्या कर सकते हैं, रिड्यूस oxalate रिच फूड, ज़्यादा से ज़्यादा जिसमें oxalate पाया जाता है वो फूड आपको नहीं खाना चाहिए, और इंक्रीज calcium इंटेक, जिसमें calcium की मात्रा जो ज़्यादा है उसको आपको बढ़ा लेना चाहिए, जिससे जो calcium oxalate crystal होता है वो कम हो जाएगा। या state hydrate drinking plenty fluid dilute in the urine, ज़्यादा से ज़्यादा आपको पानी पीना चाहिए जिससे आपको जो यूरिन का कंसंट्रेशन होता है वह कंसंट्रेशन कम हो जाए और जो यूरिन है स्मूथली आए। तो अगर थोड़ा बहुत भी अगर फॉर्म होते रहेंगे जो स्टोन होता है आपके यूरिन के अंदर, वो यूरिन को थोड़ा बाईपास हो जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा कि calcium oxalate crystal हमारे बॉडी के अंदर क्यों पाए जाते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं। तो वीडियो को दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।